सो दोस्तों, अगर आप सीएससी से किसी का इंश्योरेंस करते हैं तो यहाँ पर आपको 15 से 25% तक का बड़ा कमीशन मिलता है। सीएससी से आप चाहें तो health insurance, life insurance, motor vehicle insurance और फसल बीमा जैसे कई तरह के इंश्योरेंस कर सकते हैं। लेकिन सीएससी से किसी का इंश्योरेंस करने के लिए सबसे पहले आपको आईएनएस और रैप का एग्जाम देना पड़ता है। सो आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा कि कैसे आप आईएनएस और रैप का एग्जाम ऑनलाइन दे सकते हैं। सो इस वीडियो को ध्यान से बिना स्किप किए पूरा जरूर देखें, क्योंकि आईएनएस और रैप का जो पैटर्न है वो बदल चुका है।
तो इसके लिए आपको insurance dot C S C cloud dot in के इस पोर्टल पे आना है। इसका डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए हम इसे यहाँ से जूम कर लेते हैं। यहाँ पर ऊपर में आपको आईएनएस और रैप का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पर रैप और आईएनएस का जो registration process है, जो एग्ज़ाम देने का प्रोसेस है, वो बिल्कुल सेम है। अगर आप रैप का रजिस्ट्रेशन और एग्ज़ाम देना सीख जाते हैं तो आप आईएनएस का भी रजिस्ट्रेशन और एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर आपको रैप में रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आप उस csc id से लॉगिन करेंगे जिसका आप रैप का एग्ज़ाम देना चाहते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम अपना csc id और पासवर्ड दे देते हैं। फिर नीचे साइन इन पर क्लिक करेंगे। फिर से आपके सामने वही वाला पेज आ जाएगा। ऊपर आप रैप में आएंगे, यहाँ पर आप फिर से रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने VLE registration का पेज आएगा। यहाँ पर आप लॉगिन कर चुके हैं। यहाँ पर आपका csc id आ जाएगा, साथ ही कुछ डिटेल यहाँ पर आपका ऑटोमेटिक आपके csc id से फेच हो जाएगा, जैसे कि आपका नाम और ईमेल आईडी। अब यहाँ पर आपको कुछ डिटेल देना है, जैसे कि यहाँ पर आप अपना फादर नेम लिखेंगे, मदर नेम आप चाहें तो दे सकते हैं या आप इसे छोड़ सकते हैं। फिर यहाँ पर मोबाइल नंबर देंगे। फिर यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ इस कैलेंडर से सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट पर क्लिक करके फिर नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको अपना रिलीजन सेलेक्ट करना है। आप हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं, मुस्लिम, जैनिज्म, सिख हैं, जो भी है उसे यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है, क्लिक करेंगे। आप जनरल हैं, ओबीसी हैं, एससी हैं, एसटी है, उसे सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर आपको अपना एक पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करना है। चूज फाइल पर क्लिक करेंगे और अपने पासपोर्ट साइज फोटो को सेलेक्ट करेंगे, ओपन पर क्लिक करेंगे। ध्यान रखें कि आपका फोटो 50 केबी से कम होना चाहिए, जेपीजी में होना चाहिए। फिर नीचे आपको अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन बताना है, सेलेक्ट क्वालिफिकेशन पर क्लिक करेंगे। आप कहाँ तक पढ़े हुए हैं, tenth, twelfth, ITI, diploma, graduate. अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो पीजी सेलेक्ट करेंगे। फिर नीचे आपको अपना कंप्लीट एड्रेस देना है। यहाँ पर आपका स्टेट और डिस्ट्रिक्ट पहले से सिलेक्टेड होगा। ग्राम पंचायत आप चाहें तो दे सकते हैं या आप इसे छोड़ सकते हैं। लाइन वन में अपना पूरा कंप्लीट एड्रेस देंगे। फिर नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको अपना पिन कोड देना है एड्रेस का। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। सबसे पहला एक आईडी प्रूफ, पैन कार्ड और एजुकेशन प्रूफ अपलोड करना है। तो प्रूफ ऑफ आईडी में सेलेक्ट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर अपना आधार कार्ड Driving licence, passport, ration card या वोटर कार्ड अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम आधार कार्ड अपलोड करेंगे, इसे सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर आप अपना इस डॉक्यूमेंट का नंबर देंगे, फिर चूज फाइल पर क्लिक करके डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे। ध्यान रखें कि आपका डॉक्यूमेंट 75 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करेंगे, ओपन पर क्लिक करेंगे। ये देखिए यहाँ पे मुझे बोला जा रहा है कि 75 केबी का होना चाहिए और आपका डॉक्यूमेंट जेपीजी या पीएनजी फॉर्मेट में होना चाहिए। फिर इसी तरह से यहाँ पर आपको पैन कार्ड नंबर देना है, फिर चूज फाइल पर क्लिक करके पैन कार्ड को अपलोड करना है। फिर यहाँ पर आपको एजुकेशन प्रूफ में अपना टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन का मार्कशीट या सर्टिफिकेट अपलोड करना है। तो चलिए हम यहाँ पे सारा डिटेल दे लेते हैं, डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारा डिटेल दे दिया है और डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर दिया है। अब यहाँ पर आपको प्रोसीड टू पे पर क्लिक करके पेमेंट करना होगा। rap exam देने के लिए आपको 350 का पेमेंट देना पड़ता है और अगर आप INS exam यहाँ पर देते हैं तो आपके सीएससी वॉलेट से दो सौ रुपया काटा जाता है। तो सबसे पहले आपको अपने सीएससी के वॉलेट में पेमेंट को ऐड कर लेना है ताकि यहाँ पर आप पेमेंट कर सके। प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करते ही ये आपको सीएससी के पेमेंट पेज पर ले जाएगा। यहाँ पर आपका CSC reference number, CSC ID और अमाउंट बताया जाएगा। यहाँ पर तीन सौ पचास रुपया मुझे पे करना है और ये पेमेंट आपको अपने सीएससी वॉलेट से करना है। तो इसके लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना सीएससी का पासवर्ड देना है, फिर वैलिडेट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पेमेंट करने के लिए 6 डिजिट का अपना सीएससी वॉलेट पिन देंगे, फिर नीचे पे पर क्लिक करेंगे। ये देखिए पेमेंट सक्सेस हो गया है। देखिए पेमेंट करते ही आपके सामने इस तरह का rap exam का डैशबोर्ड आ जाएगा। यहाँ पर लर्निंग स्टार्ट में नो, मॉड्यूल कंप्लीटेड में जीरो जीरो, एग्जामिनेशन में not started, result not appear, certificate not available, ये सारा कुछ यहाँ पर लिखा होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको माई डिटेल्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपका वीएलई का कंप्लीट डिटेल दिख जाएगा। जो जो डिटेल यहाँ पर आपने दिया है वो सारा डिटेल यहाँ पर लिखा होगा। तो यहाँ पर आपको बेसिकली करना क्या है कि सबसे पहले मॉड्यूल कंप्लीट करना है, फिर आपको यहाँ पर रैप का एग्जामिनेशन ऑनलाइन देना है। तो इसके लिए यहाँ पर आपको मॉड्यूल का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे मॉड्यूल कंप्लीट करने के लिए लैंग्वेज सेलेक्ट करना होता है। तो अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर मॉड्यूल सिर्फ आप इंग्लिश में ही कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पर आप अगर एग्जामिनेशन पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे बोला जा रहा है मॉड्यूल नॉट कंप्लीटेड, यानी कि जब तक आप कम से कम 5 मॉड्यूल कंप्लीट नहीं कर लेते हैं आप फाइनल एग्जाम यहाँ पर नहीं दे सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर मॉड्यूल पर फिर से क्लिक करते हैं और यहाँ पर आपको इंग्लिश सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, फिर आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने इस तरह का 16 मॉड्यूल आ जाएगा। इसे आपको वन बाय वन लॉन्च करना है और उसे पढ़ना है, रीड करना है, उसके बाद फाइनल एग्जाम देना है। तो चलिए यहाँ पे लॉन्च पर क्लिक करते हैं। आपके सामने इस तरह का पीडीएफ आएगा। यहाँ पर कई सारे डिटेल लिखे होंगे, क्वेश्चन आंसर लिखे होंगे, इसे आपको पढ़ना है, तब जाकर आप फाइनल एग्जाम दे सकते हैं। तो सिंपली आप इसे नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे, ये यहाँ पर खुलता जाएगा।
एक मॉड्यूल कंप्लीट करने के बाद क्लोज पर क्लिक करेंगे, दूसरा मॉड्यूल यहाँ पर ओपन हो जाएगा। फिर से आपको उसी तरह से लॉन्च पर क्लिक करना है। फिर आपके सामने एक दूसरा मॉड्यूल खुल जाएगा, इसे आपको स्क्रॉल करके रीड करना है। फिर इसे यहाँ से क्लोज करेंगे। फिर उसी तरह से तीसरा मॉड्यूल खुलेगा, फिर से लॉन्च करना है, फिर से आपको उसे क्वेश्चन आंसर को यहाँ से रीड करना है, फिर आप क्लोज करेंगे। आप इसी तरह से यहाँ पर सारे मॉड्यूल को लॉन्च करेंगे। तो चलिए हम सभी मॉड्यूल को लॉन्च कर लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट सारे मॉड्यूल को कंप्लीट कर लिया है, सबको लॉन्च कर लिया है। अब आपको यहाँ पर रैप का फाइनल एग्जाम देना है। तो रैप का एग्जाम देने के लिए यहाँ पर आपको फिर से एग्जामिनेशन पर क्लिक करना है। और देखिए अब मेरे सामने कोई भी एरर नहीं आएगा क्योंकि मैंने यहाँ पर मॉड्यूल कंप्लीट कर दिया है। यहाँ पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शन बताया जा रहा है, तो आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ पर बेसिकली आपको बताया जा रहा है कि आपको 100 क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर देना है और इसके लिए आपको एक घंटे का टाइम दिया जाएगा, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। यहाँ पर आपको एग्जाम किस तरह से देना है वो सारा कुछ यहाँ पर बताया जा रहा है। तो यहाँ पर इंस्ट्रक्शन रीड करने के बाद यहाँ पर आई कंफर्म पर क्लिक करेंगे, फिर स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। फिर से यहाँ पे कंफर्मेशन पूछा जा रहा है कि आप एग्जाम को शुरू करना चाहते हैं, तो आप ओके पर क्लिक करेंगे। फिर आपके इसी ब्राउजर में एक नया विंडो खुल जाएगा, लेट्स बिगिन द टेस्ट. अब आपका रैप का एग्जाम शुरू होने वाला है। यहाँ पर आपको स्टार्ट टेस्ट पर क्लिक करना है। एग्जाम शुरू करने से पहले यहाँ पर सिस्टम चेक और फोटो वेरिफिकेशन होगा, तो ये ऑटोमेटिक आपका सिस्टम वेरीफाई करेगा। यहाँ पर जितने भी परमिशन आपसे मांगे जा रहे हैं सबको अलाउ करना है। ब्राउजर चेक्स यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। फिर यहाँ पर आपका माइक्रोफोन और कैमरा परमिशन मांगेगा, सबको अलाउ करेंगे। फिर आपका कैमरा चेक यहाँ पे हो रहा है, कुछ सेकंड वेट करेंगे, अलाउ पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपका माइक चेक हो रहा है, अलाउ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको माइक में कुछ भी बोलना है, ये ऑटोमेटिक आपके माइक को चेक कर लेगा। अब ये आपके नेटवर्क को चेक कर रहा है, कुछ सेकंड वेट करेंगे, ये ऑटोमेटिक आपके नेटवर्क कनेक्शन को चेक करेगा और उसकी स्पीड को बताएगा। नेटवर्क चेक कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर मेरा डाउनलोड स्पीड और अपलोड स्पीड आ गया है। अब यहाँ पर आपको कुछ सेकंड वेट करना है। अब यहाँ पर आपको अपना लाइव फोटो कैप्चर करना है। जो फोटो आपने अपलोड करा था वो फोटो यहाँ पर आपको दिख जाएगा और अपना एक लाइव फोटो इस फ्रेम में आपको क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन भी बताया जा रहा है कि आपको कैमरे के सामने देखना है, आपको हिलना डोलना नहीं है, आपका इमेज क्वालिटी क्लियर होना चाहिए, लाइटिंग अच्छा होना चाहिए, ठीक है। फ्रेम में आने के बाद फोटो क्लिक करने के लिए यहाँ पर आपको टेक फोटो पर क्लिक करना है। यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करेंगे, आपका फोटो अपलोड हो रहा है। फेस कैप्चर सक्सेसफुल। अगर आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पर आपका फोटो गलत कैप्चर हो गया है तो आप यहाँ पर रीटेक फेस कैप्चर पर क्लिक कर सकते हैं। दोबारा फोटो आप यहाँ पर कैप्चर करेंगे, अगर सही है तो यहाँ पर आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। कुछ सेकंड वेट करेंगे, आपका फोटो यहाँ पर वेरीफाई हो रहा है। Profile and candidate photo comparison complete. अब यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि एग्जाम के दौरान आपको क्या नहीं करना है और क्या करना है। एग्जाम के दौरान आपके फेस पर कोई भी टोपी या मास्क नहीं होना चाहिए। आपको एग्जाम के दौरान अपना फेस बिल्कुल कैमरे के सामने रखना है, कैमरे से नहीं हटना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को आप यहाँ पे ध्यान रखेंगे, इसके कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, फिर यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। देखिए फिर से यहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है, एक घंटे का एग्जाम रहेगा, उसमें 100 क्वेश्चन रहेंगे जिसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। तो यहाँ पर आप इसे पढ़ लेंगे, फिर इसके टर्म्स को यहाँ से एक्सेप्ट करेंगे, फिर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको शेयर कैमरा पर क्लिक करना है और इसके परमिशन को अलाउ करना है। अब आपके सामने rap exam का पहला क्वेश्चन आ गया है। क्वेश्चन यहाँ पर इंग्लिश में रहेगा। इस क्वेश्चन को आपको पढ़ना है। नीचे आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, इस ऑप्शन में से सही आंसर को आपको सेलेक्ट करना है। अगर इस तरह का एरर आता है तो आपको घबराना नहीं है, आपको ओके पर क्लिक करना है। तो जैसे कि मुझे ये लग रहा है कि इस क्वेश्चन का आंसर ये है, तो मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया है। अब नीचे आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। फिर आपके सामने क्वेश्चन नंबर टू आएगा, उसी तरह से आपको क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। नीचे चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। फिर आप चाहें तो सेव रिस्पॉन्स कर सकते हैं या सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको रिव्यू और रिसेट बताया जाएगा। ऊपर में यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे क्वेश्चंस का नंबर लिखा हुआ है। आप चाहें तो किसी भी क्वेश्चन में जंप कर सकते हैं। सारे क्वेश्चन का आंसर देने के बाद यहाँ पर आप सबमिट टेस्ट पर क्लिक करेंगे, आपका टेस्ट सबमिट हो जाएगा। यहाँ पर आपका फोटो है, यहाँ पर मार्क्स बताया जा रहा है। तो चलिए जल्दी जल्दी मैं यहाँ पे सारे क्वेश्चन का आंसर दे लेता हूँ, फिर मैं आपसे मिलता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर मैक्सिमम क्वेश्चन का आंसर दे दिया है और मेरे पास अब वार्निंग भी आ गया है। अब मेरे पास सिर्फ पाँच मिनट का टाइम बच रहा है और अभी मुझे बीस से पच्चीस क्वेश्चन का आंसर देना बाकी है। तो चलिए हम यहाँ पे फटाफट जो क्वेश्चन का आंसर दे पाते हैं उसे हम दे लेते हैं। ये देखिए अब मेरे पास सिर्फ 10 सेकंड का टाइम बचा हुआ है, टाइम बिल्कुल ख़त्म हो गया है। अब मैं क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं कर सकता हूँ। अगर आप यहाँ पे खुद सबमिट नहीं करेंगे तो ये टेस्ट ऑटोमेटिक सबमिट हो जाएगा। ये देखिए ऑटोमेटिक टेस्ट सबमिट हो गया है। Preparing for result, test submitted successfully, आपका टेस्ट सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब आपको सिंपली इस ब्राउजर को बंद कर देना है। rap exam देने के बाद अपने rap exam के रिजल्ट को देखने के लिए या रैप सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने के लिए फिर से आपको इसी वाले पेज पर आना है। यहाँ पर आपको रैप के नीचे लॉगिन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर अपने csc id से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करते ही फिर से आपके सामने उसी तरह का डैशबोर्ड आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं लर्निंग स्टार्टेड यस, मॉड्यूल हमने सारा कंप्लीट कर दिया है, एग्जामिनेशन भी कंप्लीट हो गया है और रिजल्ट में यहाँ पे देख सकते हैं पास लिखा हुआ आ गया है और सर्टिफिकेट भी अब अवेलेबल हो गया है। तो अपने रिजल्ट को देखने के लिए यहाँ पर आपको रिजल्ट का बटन दिखेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। ये देखिए यहाँ पर पास लिखा आ गया है। टोटल 100 क्वेश्चन था जिसमें मैंने 46 क्वेश्चन का आंसर सही दिया है और मुझे यहाँ पर 46% स्कोर मिला है। तो चूंकि rap exam का जो पैटर्न है वो बदल चुका है, इसीलिए यहाँ पर मेरा मार्क्स कम आया है। अगर पुराना वाला रैप का पैटर्न रहता तो मैं यहाँ पर ज़्यादा मार्क्स ला पाता। अब अपने रैप सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट का बटन दिखेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने आपका रैप का सर्टिफिकेट आ जाएगा। यहाँ पर आपका सारा डिटेल लिखा हुआ है। इस रैप सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने के लिए नीचे आपको जनरेट सर्टिफिकेट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। फिर इसे आप अपने कंप्यूटर में सेव करेंगे। तो ये देखिए ये है आपका रैप का सर्टिफिकेट। आप चाहें तो इसे प्रिंट आउट करके अपने शॉप पर लगा सकते हैं और अब आप अपने सीएससी से किसी का भी इंश्योरेंस आसानी से कर सकते हैं।
सो, अगर आपको आईएनएस या रैप का एग्जाम देने में कोई दिक्कत या परेशानी आती है तो आप हमारे इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, इसे दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। और हाँ, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ आपका भाई इसी तरह का वीडियो लाता रहता है।